नमस्कार दोस्तों, POLYTECHNIC STUDYCENTER में आपका फिर से एक बार स्वागत है। सबसे पहले तो मैं आपसे माफ़ी लेना चाहूँगा कि मैंने इतना टाइम लगा दिया नई वीडियो लाने में, मतलब पाँच पाँच छः महीने हो चुके हैं मेरी कोई भी वीडियो नहीं आई है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहूँगा और मैं आपसे ये वादा करूँगा कि अभी मेरे आगे भी कुछ थोड़े काम हैं, लेकिन मैं उनको ध्यान में रखते हुए पहले से वीडियो स्टॉक में रख के और मतलब इसमें रख के रखना चालू कर दूंगा, जिससे आपके लिए आसानी रहे। यानी मैं प्रीमियर में डाल दूंगा जिससे आपको वो वीडियो टाइम पर मिल जाए और मैं ज़्यादा वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको माफ़ी मांगना चाहूँगा इस बात से और एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा, क्योंकि आपका जून में एग्ज़ाम है मुझे पता है। तो मैं जितनी ज़्यादा हो सके हर दिन दो या एक वीडियो तो अपलोड करने की कोशिश करूँगा ही करूँगा। तो आज पहले टॉपिक से स्टार्ट कर लेते हैं, जो एक फ़िज़िक्स का टॉपिक है, फिज़िक्स का टॉपिक है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हम हमेशा बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। जिस टॉपिक का नाम है laws of motion. Laws of motion कोई नई टॉपिक नहीं है जिसको मैंने आपको पढ़ाना है मेरे को, ये मतलब काफ़ी एक पुराना टॉपिक है, उस सेंस में नहीं कि मैंने आपको पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया प्रीवियस वीडियोस में। बात यह है कि हम इसको हमेशा से पढ़ते हुए आ रहे हैं और अपनी लाइफ में लाइफ में अपने लगाते हुए आ रहे हैं। तो लॉज ऑफ मोशन बेसिकली होते क्या हैं, हमारे चैप्टर का नाम है लॉज ऑफ मोशन। तो किस लॉ की बात कर रहे हैं यहाँ पर, सबसे पहले चैप्टर एट अ ग्लांस में देख लेते हैं हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं यहाँ पर, जैसे हम हमेशा करते हैं। Force, laws of motion, linear momentum, impulse, friction, movement of force, laws of motion, laws of movement, उसके बाद पैरेलल फोर्सेस। सबसे पहले हम स्टार्टिंग के एक दो टॉपिक के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम आगे पढ़ेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं फोर्स क्या होता है। फोर्स बेसिकली होता है एफ, एफ इक्वल्स टू वैसे एम ए ही होता है, मतलब मास इंटू एक्सेलरेशन को हम फोर्स कहते हैं। फॉर एग्जांपल, हम बहुत सारी चीज़ों को कंफ्यूज करके चलते हैं अपने बचपन से। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैंने आपको कहा कि मैंने आपको 10 मीटर हाइट से मैंने आपको कहा कि आपको एक बॉल कैच करनी है, तो आपके बॉल पर मैं पूछूंगा कितना फोर्स एग्जर्ट होगा, लेकिन वो फोर्स अलग होता है, एक मोमेंटम अलग होता है, इम्पल्स अलग होता है। तो दो तीन चीज़ें हैं, इसको अलग अलग लेके चलना है। फोर्स बेसिकली क्या होता है, rate of change of momentum with respect to time. जो आपको लगता है मोमेंटम, जो कि होता है मास बॉल का और इंटू वी वेलोसिटी, ये जो आपको लग रहा है ना वो मोमेंटम है। और फोर्स होता है mass into rate of change of momentum with respect to time. ये थोड़ा सा एक डिफरेंस होता है, इसको आप हमेशा याद रखेंगे तो आपके लिए चीज़ें बहुत ज़्यादा आसान पड़ेंगी याद करने के लिए। उसके बाद न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन हमेशा पढ़ते हुए आ रहे हैं, तीन लॉ हैं मोशन के, 1 2 एंड 3। मैं आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दे रहा हूँ पहले वीडियो में, उसके बाद मैं एक एक करके जो हमारी अरिहंत की बुक में हमको दिया रखा है उसको हम पढ़ना चालू करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम एक चीज़ समझते हैं, पहला लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है। पहला लॉ ऑफ मोशन ये कहता है कि अगर कोई एक वस्तु है, if an object is travelling with a certain speed और it is in motion, it is in motion और if it is in rest, दो कंडीशन हो सकती हैं एक ऑब्जेक्ट के संग, या तो वो मोशन में है या तो वो रेस्ट में है यानी मूव नहीं कर रहा, वेलोसिटी ज़ीरो है उसकी, ठीक है। अब बात क्या निकल कर आ रही है, अगर उस ऑब्जेक्ट पर कोई भी, उस मास पर कोई भी अगर फोर्स, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई ना किया जाए तो अगर वो मोशन में है एक certain velocity, speed, force, momentum जिसके भी साथ अगर वो मोशन में है तो वो हमेशा मोशन में ही रहेगा, उतनी ही स्पीड से जितनी स्पीड से वो चल रहा है, या जितने भी फोर्स या जितने भी एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जो उस पर पहले मूव होते टाइम लग रहे हैं, मोशन के टाइम पे लग रहे हैं, वो उसको अनंत काल तक उस पर लगता रहेगा जब तक उस पर एक नया फोर्स अप्लाई ना किया जाए। और अगर कोई चीज़ रेस्ट में है तो वो हमेशा रेस्ट पर ही रहेगी, ऐसा कुछ नहीं हो, ऐसा कोई चीज़ नहीं उगाड़ सकती उसको कि वो अपने मोशन में आ जाए, अपना पोजीशन चेंज, चेंज कर दे, या उसका, उसका कुछ भी चीज़ें चेंज हो जाए। फॉर एग्जांपल उसका इम्पल्स चेंज हो जाए, उसका मोमेंटम चेंज हो जाए, उसका फोर्स, एक्सेलरेशन, वेलोसिटी, स्पीड कुछ भी चेंज नहीं हो सकती। लेकिन अब आप कहेंगे सर मैं तो मतलब मैंने अगर मैंने एक टायर फेंका <laughs> तो वो टायर थोड़ी देर बाद जाके तो गिर जाएगा ना, मतलब रुक जाएगा, या मैंने बॉल लुढ़काई ज़मीन पर तो कुछ टाइम पे जाके वो रुक जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? देखो हमारा जो एनवायरनमेंट है ना, हमारा जो एटमॉस्फेयर है, उस पर कई सारे फोर्सेस अप्लाई होते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने एक फुटबॉल ली, फुटबॉल को मैंने ज़मीन पर रखा, उसमें मैंने फोर्स मारा। अब अगर पहला law of motion सही होता तो उसके अकॉर्डिंग तो वो हमेशा चलती ही रहती, तो लेकिन हमारी तो रुक जाती है, आप ये कहेंगे। लेकिन इस पर एक छोटा सा बेसिक फंडा ये निकल कर आता है कि जो हमारी एनवायरनमेंट है उसमें साइमल्टेनियसली मतलब एक साथ कई सारे फोर्सेस अप्लाई हो रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल जब मैं किसी बॉल को किक करूँगा तो उस किक करने के बाद सबसे पहले उसमें क्या क्या चीज़ें होनी स्टार्ट होंगी, सबसे पहले ये देखिए। अब मानो मैंने क्लिक किक किया बॉल को, सबसे पहले उसकी जो इनिशियल वेलोसिटी वो ज़ीरो थी, तो अब वो उसकी इनिशियल वेलोसिटी बढ़ जाएगी, तो यू जितनी भी हो जाएगी, फॉर एग्जांपल टेन मीटर पर आर करके जो भी बेसिकली जो भी आए वो हमारी उसकी वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगी, ठीक है। उसमें एक मोमेंटम आएगा, उसमें एक फोर्स आएगा, उसमें एक इम्पल्स आएगा, उसमें एक फोर्स आएगा, सारी चीज़ें उसमें अप्लाई हो रही होंगी। लेकिन अब वो रुकेगी क्यों? क्योंकि फर्स्ट, फर्स्ट लॉ अगर सही होता तो वो रुकती नहीं, लेकिन ऐसा इसलिए होगा क्योंकि उसमें कई सारे अपोजिट फोर्स अप्लाई होना चालू होंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक एक करके सब गिनाना चालू करूँ तो हज़ारों होंगे, लेकिन मैं आपको दो तीन गिना देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर बॉल ज़मीन पर लुढ़क रही है तो उस पर फ्रिक्शन अप्लाई हो रहा होगा। अगर वो ज़मीन, अगर वो हवा में उड़ रही है तो उस पर एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर अप्लाई हो रहा होगा। एक डेंसिटी होती है एटमॉस्फेरिक डेंसिटी, वो एक चीज़ अप्लाई करती है। विंड्स चल रही हैं तो उसके कारण कुछ ना कुछ उसमें वो आएगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर आता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसे ऐसे छोटी छोटी अप्लाई होती हैं जिसकी वजह से हमको ऐसा लगता है कि बॉल रुक गई है, लेकिन हमको इसके अकॉर्डिंग तो हमारा फर्स्ट लॉ गलत हो गया। लेकिन नहीं, अगर ये सब चीज़ हटा दें, आप एक वैक्यूम में जाकर ले जाएं। फॉर एग्जांपल आप ये बताइए, जो हमारी सैटेलाइट्स होती हैं, सैटेलाइट्स को आपको क्या लगता है वो ऐसे अपने, मैं आपको पढ़ के पता दिखाता हूँ, एक बार दिखाता हूँ मैं। सैटेलाइट जो होती हैं हमारी अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करती हैं, तो समझ जाओ भाई ज़िंदगी भर मतलब सालों साल रिवॉल्व करती रहती हैं, और हमको तो उसके ऑर्बिट में भेजने में ही इतना सारा फ्यूल खर्चा हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है कि वहाँ पर हमको इतना अनलिमिटेड फ्यूल कैसे मिलता है कि वो घूमती रहे? तो बेसिकली घूमने में उसको कोई फोर्स है, उसको कुछ भी चीज़ें ज़रूरत नहीं पड़ती हैं, क्योंकि वहाँ पर एक वैक्यूम है, यानी वहाँ ना एयर है हमारे जो आउटर स्पेस है वहाँ पर, ना वहाँ पर कोई एटमॉस्फेयर है, ना वहाँ पर कोई विंड्स हैं, वहाँ पर कुछ भी ऐसे हमारे रेजिस्टेंस नहीं है हमारे लिए जिसकी वजह से वो मोशन को रोक सके या उसको रेजिस्ट कर सके। तो वो जिस स्पीड में हम पहले मतलब मान लो एक बार हमारी सैटेलाइट ऊपर गई, ऊपर जाके अपने ऑर्बिट में आ गई, हल्का सा उस पर एक फोर्स अप्लाई कर दिया जाएगा, अब वो उस डायरेक्शन में वही उस और वो अर्थ की ग्रेविटी से जुड़ी रहेगी, अब वो उसी ऑर्बिट में घूमती रहेगी अनंत काल तक, जब जब तक उस पर कोई दूसरा फोर्स लगा के उसे अपनी ऑर्बिट से हटाया ना जाए। एक एस्केप वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट होता है, वो आगे आएगा। अगर किसी सैटेलाइट को उसके ऑर्बिट से हटाना है तो हम उसके एक एस्केप वेलोसिटी दे देते हैं जो कि उसे बाहर फेंक देती है और वो उड़ती हुई चली जाती बाहर। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जो कि हमको जानना ज़रूरी होती हैं। थर्ड लॉ ऑफ मोशन ये कहता है basically every action has equal and opposite action. For example, अगर आप एक दीवार पे फोर्स लगाते हैं, सब या इससे भी आसान एक चीज़ समझिए, आप जब खड़े होंगे एक ज़मीन पर, फॉर एग्जांपल ये आप हैं, ये आपके हाथ हैं, ये आपके पैर हैं, ये आप खड़े हैं ज़मीन पर। आप ज़मीन पर क्यों खड़े हैं, एक रेस्ट पोजीशन में क्यों हैं? दो चीज़ें हो रही हैं, ध्यान से समझिएगा। आप नीचे फोर्स लगा रहे हैं एम जी, आप ऊपर फोर्स लगा रहे हैं एम ए, दोनों इक्वल हैं, एम जी और एम ए बराबर है, तभी आप खड़े हैं। अगर एम जी ज़्यादा हो जाएगा तो आप नीचे घुस जाएंगे ज़मीन के, अगर एम ए ज़्यादा हो जाएगा तो आप ऊपर चले जाएंगे। अब एम जी और एम ए क्या है, बेसिकली मास तो आपका सेम ही होता है, वेट में कॉन्सेप्ट होता है मास का। तो आप ये याद रखेंगे वेट हमेशा चेंज होता रहता है, वेट हमेशा वेरिएबल होता है। आपका वेट अर्थ पर अलग होता है, आपका वेट मार्स पर अलग होगा और मून पे अलग होगा। मान लो मेरा वजन यहाँ पर साठ किलो है, तो मैं अगर जाऊँगा वहाँ पर क्या कहते हैं मून पर, तो वहाँ वहाँ पर मेरा वेट हो जाएगा दस किलो, लेकिन मेरा मास जो है वो सेम रहेगा। मास और वेट में अंतर क्या होता है कि वेट हम ग्रेविटी के रिस्पेक्ट में निकालते हैं, जो कि अर्थ की एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो होती है जी, जो नाइन पॉइंट एट होता है, उसका गुणा हम करते हैं अपने मास में, तो उससे हमारा क्या निकल कर आता है वेट, जो हम अपना निकालते हैं ना, आप कितने किलो के हो, दस किलो के, बीस किलो के, साठ किलो के, तो वो होता है हमारा वेट। अगर उसमें से नाइन पॉइंट एट को डिवाइड कर दो या टेन को डिवाइड कर दो राउंड ऑफ लेके, तो जो बचता है वही आपका क्या होता है, मास होता है। तो ये सब चीज़ें होती हैं जो आपको जानने के लिए इंपॉर्टेंट होनी चाहिए।
अब जितनी भी चीज़ें हैं और यहाँ पर दो तीन चीज़ें और समझ लेते हैं। इम्पल्स क्या होता है, लीनियर मोमेंटम क्या होता है। लीनियर मोमेंटम बेसिकली क्या चीज़ होती है, जब एक इसका फॉर्मूला बेसिकली होता है mass with respect to its velocity M V, इसे हम मोमेंटम कहते हैं। मोमेंटम बेसिकली मोमेंटम और फोर्स में एक छोटा सा डिफरेंस होता है। इसके बहुत सारे एक पता करने के तरीके होते हैं, जैसे कि रिटार्डेशन। फॉर एग्जांपल, अगर एक कैचर जो होता है, मतलब फुटबॉल में या कहीं पर भी या क्रिकेट में जो कैच करने वाला बंदा होता है, जब बहुत हाइट से आ रही होती है तो वो हमेशा अपने हाथ को पीछे को लेकर जाता है। वो क्यों लेकर जाता है? क्योंकि उसका जो मोमेंटम है, जो उसका फोर्स है, उसको कम कर सके। तो इसके कुछ एग्जाम्पल होते हैं ऐसे। इम्पल्स क्या होता है? इम्पल्स बेसिकली, इम्पल्स और फोर्स हल्का सा सेम कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसमें अंतर ये निकल कर आता है कि फोर्स को अगर एक very fraction of a second small interval of time के लिए लगाया जाए, फॉर एग्जांपल मैंने बात करूँ, एक पहला एग्जांपल लेता हूँ, एक बॉल को मैंने बैट से हिट किया, जब बॉल नीचे आएगी टप्पा खा के हमारे बल्ले पे लगेगी तो वो हिट होगी, दूर जाएगी। तो वो जो फोर्स है उस बॉल पर बहुत फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड, मतलब बहुत पॉइंट सेकंड पर उस पर अप्लाई हो रहा है, लेकिन तब भी उसको बहुत ज़्यादा उस पर फोर्स एग्जर्ट होता है जिससे बहुत दूर जाके गिरती है। तो इसको हम कहते हैं इम्पल्स, यानी एक फोर्स जो कि एक स्मॉल अमाउंट ऑफ टाइम के लिए डाला जाए किसी भी ऑब्जेक्ट पर। तो ये हमारे कुछ बेसिक पॉइंट्स होते हैं, जो बेसिक टॉपिक होते हैं, जो कि जानने के लिए इंपॉर्टेंट है आप एज इंट्रोडक्शन। तो आप अगर आप इतना पहचान लेंगे, इतना जान लेंगे, तो आपको आगे चीज़ें समझने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। तो इसी बात पे मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।